हलो प्यारे बच्चों, नेट क्रेस कोर्स चैनल पे आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर हरियोम कंगवार और बेटा आज से हम यहाँ पर क्रेस को अपलोड करना है स्टार्ट करेंगे। तो आप जानते हैं कि NCRT में बटा 38 चैप्टर हैं और सबसे पहला जो चैप्टर है इस दा लिविंग वर्ड तो इसी लिविंग वर्ड से हम सुरुआत करेंगे और आप जानते होंगे कि सुरुआत में चैनल पे लिमिटेशन होती है कि 10 मिनट से जादा बड़ी वीडियो मे नहीं कर सकते हैं तो अब इस सुरुआत में क्या करेंगे कि जो अर्नेस मायर के बारे में आपको बताएगा उसको हम यहां पर डिसकस करेंगे और साथी लिविंग के कुछ करेक्टर के बारे में इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे तो चले शुरुआत करते हैं यहां पर अ आस पास है अब इसमें जो पहला चेप्टर आज है हमारा दा लिविंग वर्ड इसे हम डिसकस करने वाले हैं तो इस यूनिट में जो सुरुवात में आपको इस पॉइंट दिये गए हैं इनमें पहिल एन इंपोर्टेंट है कि Biology is the science of life form and living processes. Biology एक ऐसी बिज्ञान है जहाँ पर हम life यानि जीवन के बारे में और living processes के बारे में study करते हैं. तो बच्चों इस शेप्टर की सुरुवात में आपको एक scientist के बारे में बताये गया वैसे NCRT की हर एक unit में एक एक scientist आपको पढ़ना है. तो यहाँ पर जो scientist हैं यह है Ernest Meier. इन Ernest Meier के बारे में कुछ point NCRT ने दिये हैं जिने हम discuss करेंगे जैसे Ernest Meier का जो जन्म है वो Kempton Germany में हुआ. तो यह पहला point इनके लिए आपको याद करना है. दूसरा Ernest Meier evolutionary biologist है. यह important point है. इन्हें कहा जाता है the Darwin of the 20th century. इन्हें 20. सताबदी का Darwin कहा जाता है. Ernest Meier दुनिया के सो सबसे महान बैज्यानिकों में ऐसे एक माने जाते हैं. यानि Ernest Meier was one of the hundred greatest scientists of all time. अब हर लाइन बहुत जादा जिए नहीं जो लाइन important मैं वो आपको बताऊंगा. इनका जो scientific career रहा वो करीब 80 साल का रहा. 80 साल के career में इन्होंने research किया ornithology. Ornithology is the study of the birds. Taxonomy जो मैं इसी chapter में आपको पढ़ाऊंगा. जू जियोग्रैफी. जू जियोग्रैफी का मतलब distribution of animal on this earth. Evolution विकास पूरा chapter आप पढ़ेंगे. Systematic इसी chapter में आप पढ़ेंगे. And the history and philosophy of the biology. तो अब ये जो छे field इनके हैं को याद करने का एक निमोनिक भी मैं आपको बताता hostage के दौरा आप इनी field को याद कर सकते हैं. जैसे H for the history and philosophy of the biology. O for the ornithology. S for the systematic. T for the taxonomy. E for the evolution. Z for the zoosieography. तो इस तरीके से आसानी से आप इन्हें याद कर सकते हैं. Origin of species diversity जो की एक important question है evolutionary biology में. इसकी जो definition है इसके बारे में Ernest Meyer ने बताया. साथ ही साथ अगर हम बात करते हैं biological species के बारे में. तो species की जो currently accepted definition है ये Ernest Meyer के दौरा दी गई है. और इस definition के लिए हम term use करते हैं biological concept of the species. Ernest Meyer को कई सारे प्राइस दिये गए और इन तीन प्राइस को मिला के हम कहते हैं triple crown of biology आपके exam में पूछा भी जा चुका है. ट्रिपल crown में तीन प्राइस सामिल किये जाते हैं. बालजन प्राइस जो कि नहीं 1983 में दिया गया, international price of biology जो की 1994 में और क्राफूर्ड प्राइस जो की 1999 में दिया गया. अब अगर आप इन्हें याद करना चाहते हैं तो इसके लिए छोटा सा निमोनिक है CBI. CBI में C for क्राफूर्ड प्राइस, B for Belgian प्राइस और I for international प्राइस for the biology. तो ये तो अरनेस मायर के बारे में बात हो गई. अब हम प्रॉपर अपने चैप्टर की शुरुआत कर सकते हैं. diversity in the living world में जो पहला चैप्टर हमारा है the living world. इस living world में क्या क्या चीज़े हमें पढ़नी हैं? खास तोर से हम बात करेंगे living के character के बारे में, diversity के बारे में, इसके लावा हम बात करेंगे nomenclature के बारे में, taxonomic categories के बारे में और taxonomical ads के बारे में. तो इस चैप्टर की बात में काफी point आपके लिए लिखे हुई हैं लेकिन जो बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं हैं. यहाँ पर सबसे जरूरी की what is living. लिविंग का मतलब क्या हम किसे living कहते हैं? तो यह सारी बातें यहाँ पर हम discuss करने जा रहे हैं. तो बच्छो पहला topic जो हम discuss करेंगे यहाँ that is what is living. यानि living क्या है इस बारे में सबसे पहले हम discuss करने वाले हैं. तो सबसे पहली चीज़ आप यह जान लिजे कि living की जब हम बात करते हैं तो हमें हमारे दिमाग में कुछ character आते हैं जैसे growth, reproduction, ability to sense environment and mount a suitable response, यानि इसको आप consciousness कह सकते हैं, come to our mind immediately as unique feature of living organism. इसके अलावा metabolism की बात करें, ability to self-replicate, self-replicate करने का मतलब reproduction करना, self-organize मतलब interaction, interact करना, emergence to this list, let us try to understand each of these, इन में से कुछ character के बारे में हमें पढ़ना हैं, अब कौन कौन से character आपको पढ़ने हैं, growth, reproduction, cellular organization, metabolism, consciousness और interaction, इन छे character के बारे में NCRT ने आपको बताया हैं, तो इन ही के बारे में हम डिस दिसकस करेंगे, तो बचो आज की वीडियो में बस इतना ही, अगली वीडियो में हम growth के बारे में detail में discuss करेंगे, क्योंकि एक एक topic हम detail में discuss करते चलेंगे, और अभी बस पढ़ाई आप start कर दीजे, जब हमारे चैनल पर ही limitation 10 मिनट वाली खतम हो जाएगी, तो फिर आदे ग